तो बार-बार एक जैसे नाश्ते खाकर आपका मन भी बोर हो जाता होगा। तो मैंने क्या किया कि एकदम ही तड़कती फड़कती Maggi की ये नई तरह की रेसिपी बना दी है, जिसे खाते खाते पियो या पीते पीते खाओ, लेकिन एक बार ज़रूर से बनाओ। और कभी भी ऐसा हो कि खाने वाले हो चार और Maggi के पैकेट हो दो, तो ये रेसिपी क्या है कि बहुत सारी बन जाती है, वो भी सिर्फ दो Maggi के पैकेट में। तो चार जने क्या पाँच जने भी आराम से पेट भर के इसे खा सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बिना देर के हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पानी को कढ़ाई में अच्छे से गर्म करेंगे और फिर इसमें डायरेक्ट ही ये नूडल्स के बाहर डाल देंगे। मैं यहाँ पर दो Maggi पैकेट के इस्तेमाल कर रही हूँ, तो मैं इनको ऐसे ही पानी में बॉईल कर रही हूँ। और इसमें अभी हम टेस्ट मेकर नहीं डालेंगे, बस नूडल्स को ही हमें बॉईल करना है। और आप चाहें तो इसको टुकड़ों में भी करके डाल सकते हैं, मैंने ऐसे ही फुल पीस में इसको डाल दिया है। और ज़रा से ये हाफ टी स्पून नमक भी इसमें डाल दिया है और बस इसको अच्छे से सॉफ्ट होने तक हमें बॉईल करना है। वैसे कभी आप बताना मुझे कि क्या दो मिनट में आपकी Maggi बन करके तैयार हुई है, क्योंकि मैं यहाँ पर सिर्फ नूडल्स को बॉईल कर रही हूँ, लेकिन जिसमें भी तीन मिनट से ज़्यादा का टाइम हो गया है। बस यहाँ पर मैंने गैस की आँच को बंद कर दिया है। जितना मुझे इसे पकाना था ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे कि इसका सारा पानी जो है वो छान कर निकाल देंगे। और अभी काफ़ी ज़्यादा गर्म भी होते हैं ये, तो हम क्या करेंगे इसके ऊपर ठंडा ठंडा पानी डाल देंगे, जिससे इनकी जो कुकिंग है वो रुक जाएगी और हमारे जो ये नूडल्स है बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं होंगे। तो बस इस तरह से पानी से वॉश करके सारा पानी इसका हम छान कर निकाल देंगे। अभी पहले हम इनको थोड़ा ठंडा करेंगे और फिर ये मिक्सिंग बाउल में इसको डाल देंगे। यहाँ पर आप देखिए अच्छे से खिले खिले हमारे ये नूडल्स तैयार हुए हैं। यहाँ पर मैं Maggi पैकेट का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर प्लेन वाले जो नूडल्स होते हैं उनका भी इस्तेमाल करके ये रेसिपी बना सकते हैं। फिर मैंने क्या किया कि यहाँ पर एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर इनके ऊपर इस तरह से डाल दिया है और अच्छे से हाथों से हम क्या करेंगे कि इनको कोट कर लेंगे। अच्छी सी एक पतली सी लेयर कॉर्नफ्लावर की इस पर आ जानी चाहिए। और फिर क्या करेंगे कि एक कढ़ाई में हम तेल को गर्म करेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर हम तेल को थोड़ा अच्छा ज़्यादा गर्म करेंगे और फिर बस ये जो नूडल्स है इस तरह से इसमें डालकर हमें फ्राई करना है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि कढ़ाई में तेल बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो एक तो फ्राई करने के बाद तेल भी थोड़ा ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। और जैसे ही आप देख रहे हैं मैं नूडल्स डाल रही हूँ तो तेल में उबाल आ रहा है। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि पहले तो हमने नूडल्स को बॉईल किया और फिर इसको कॉर्नफ्लावर की कोटिंग करके हमने यहाँ पर इस तरह से फ्राई कर लिया। जब ये थोड़े फ्राई हो जाए उसके बाद हम अलट पलट कर इसको दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे, तो यहाँ पर इस तरह से ये फ्राई हो जाएंगे। अभी आप बोलेंगे कि हम डायरेक्ट Maggi नूडल्स बार को ही क्यों नहीं फ्राई कर लेते, लेकिन उसमें क्या होता है कि वो खाने में फिर भी कच्चे ही लगते। अभी यहाँ पर हमने इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है और फिर फ्राई कर रहे हैं तो खाने में ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं लगेंगे, काफ़ी क्रिस्पी और कुरकुरे से लगते हैं। तो बस इसी तरह से मैं यहाँ पर सारे नूडल्स फ्राई कर लेती हूँ।
अब जो इन दोनों ही पैकेट के टेस्ट मेकर है उनको मैं यहाँ पर इस तरह से दूसरे मिक्सिंग बाउल में निकाल रही हूँ। अलग से हम इनको पानी में घोल कर लेंगे और इसके साथ साथ हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे ये वन एंड हाफ टी स्पून चीनी। चीनी हम इसमें इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इसका जो टेस्ट है थोड़ा सा अलग तरह का आता है, इसमें खट्टापन भी होता है और थोड़ी सी मिठास भी होती है। फिर इसमें हम डालेंगे ये one and half table spoon cornflour और पहले इसको एक बारी मिला लेंगे और फिर इसमें आधा कप पानी डालकर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। तो इस तरह से हमें इस मिक्सचर को बना करके रख लेना है। अब मैंने फटाफट से एक बड़ी कढ़ाई गैस पर रखी है और इसमें एक टेबलस्पून तेल डालकर अच्छे से इसे गर्म कर लिया है। और आप देखिए मैंने क्या किया कि बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक लिया है एक एक टीस्पून। इनको हम गरम तेल में डालकर थोड़ा सा पहले फ्राई करेंगे और जैसे ही हल्का सा इनका कलर चेंज हो जाएगा तुरंत ही हमें इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। तो मैंने ये एक छोटा प्याज बारीक कट करके इसमें डाल दिया है और इसी के साथ साथ ये एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाली है। बस इनको हम एक मिनट के लिए थोड़ा सा सौते कर लेंगे। ज़्यादा हमें इसमें प्याज को या किसी भी चीज़ को पकाने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप देखिए मैंने यहाँ पर ढेर सारी बारीक कटी हुई सब्जियाँ ली हैं। थोड़ी सी मैंने ये बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, बारीक कटी हुई गाजर, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ली है और इनको डालकर हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए इन सब्जियों को भी अच्छे से हाई फ्लेम पर हम भून लेंगे। यहाँ पर अब हम इसमें डालेंगे डार्क वाला सोया सॉस। तो ये मैंने इसमें डाला है one and half table spoon. आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको भर कर लिया है और ये इस तरह से हमें सब्जियों के ऊपर डाल देना है। फिर यहाँ पर मैंने एक टीस्पून ये वाइट विनेगर लिया है और इसको डालकर अच्छे से मिला लेंगे। अभी तुरंत ही मैं यहाँ पर इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी हम इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। तो आप देखिए मैंने ये लगभग साढ़े तीन कप मैंने इसमें पानी डाला है और हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। और ये आप देखिए बिल्कुल थोड़ा सा वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें नमक डाला है, क्योंकि नूडल्स में हमने नमक डाला है, टेस्ट मेकर में पहले ही नमक होता है। हमें यहाँ पर बस सब्जियों के लिए ही इसमें नमक डालना है और अच्छे से इसको मिलाकर इसको उबलने देना है। अभी बस ये वाला जो सॉल्यूशन है वो हमें इस उबलते हुए Soup में डाल देना है और अच्छे से इसको मिलाना है जब तक कि ये दोबारा से गर्म ना हो जाए। आपको जानकर हैरानी होगी कि मैं इसमें थोड़ी सी चीनी ऊपर से और डाल रही हूँ, क्योंकि मुझे ये थोड़ा सा फीका लग रहा था मिठास के लिए, तो चीनी मैंने इसमें डाल दी है। और आप इसको एक बार टेस्ट कर सकते हैं और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें जो चीज़ ज़रूरी लगे वो आप डाल सकते हैं। यहाँ जो कॉर्नफ्लावर वाला सॉल्यूशन है उसको डालने के बाद हमें लगभग दो चार मिनट इसको अच्छे से पकाना है। इससे एक तो ये थोड़ा थिक भी हो जाएगा, साथ ही साथ कॉर्नफ्लावर का कच्चापन भी निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए हमारा ये रेस्टोरेंट जैसा Manchow soup बन करके बिल्कुल तैयार है। इसको अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
तो अगली बार से कभी भी खाने वाले ज़्यादा हो और सामान कम हो और Maggi को अलग तरीके से बनाना हो तो आप ये रेसिपी ट्राई कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देखिए जैसे ही मैंने इस तले हुए Maggi नूडल्स को तोड़ा है, एकदम अच्छे से क्रिस्पी है और बस इसके ऊपर अब ये गर्मा गर्म हम Soup डालेंगे और इसको एंजॉय करेंगे। Manchow soup जो होता है वो हाका नूडल से बनाया जाता है, लेकिन आप अब इसको इस तरह से Maggi से भी बना सकते हैं। टेस्ट मेकर की वजह से इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा आता है। तो अब आप मुझे सच सच बताना कि मैंने जो इस तरह से Maggi बनाई है यह आपको अजीब तो नहीं लग रही है, अच्छी लगी है या बुरी लगी है, या आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, शेयर भी करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब भी करें। और इसी के साथ साथ बेल आइकन पर भी ज़रूर से क्लिक करें ताकि नई रेसिपीज़ की जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहेगी। हम अब नेक्स्ट रेसिपी के साथ आपसे जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty Maggi ka manchow soup and thanks for watching Eat Yammiecious.